दोस्तो आम तोर पर गन दो प्रकार की होती हैं, आटोमेटिक और सेमी आटोमेटिक, दोस्तो ये एक सेमी आटोमेटिक गन है, जिसकी मैगजीन में कार्टूज भरा जाता है, जिसके फॉलोवर और स्प्रिंग दबाव बना कर रखते हैं, दोस्तो ये गन के अंदर के बहुत में तुपूर्ण पार्ट्स हैं दोस्तों गन लोड करने के लिए रिकॉयल स्प्रिंग के अगेंस्ट स्लाइडर खीचा जाता है और नीचे स्प्रिंग के दबाव से कार्थूस उपर आकर लोड हो जाता है और पीछे का हैमर एक शियर में फस जाता है जिससे फायर अपने आ बनाते हैं और हाई प्रेशर बनाते हैं और बुलेट उस प्रेशर की वज़े से स्पीड से निकल जाती है